फैजाबाद लोकसभा सीट यानी अयोध्या में लगातार ये मुद्दा छाया रहता है, राम मंदिर का मुद्दा। यहाँ पर अलग अलग तरीके की राजनीति होती है, लेकिन जो राजनीति यहाँ पर होती है वो पूरे देश की सियासत तय करती है। यहाँ महंत जो gyan das हैं उन्होंने अभी वोटिंग की है। वोटिंग करने के बाद उनके सारे लोग जो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, सब लोगों ने वोटिंग किया है। क्या खास मुद्दे हैं यहाँ के, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। आप लोगों के क्या खास अहम मुद्दे हैं जिसके आधार पर आज आप वोटिंग कर रहे हैं?
एक ही मुद्दा हमारे पास है पूरे विश्व में और जब से जन्म लिए और मरने तक राम मंदिर, राम मंदिर, रामलला का मंदिर अगर अयोध्या में नहीं बनेगा तो मक्का मदीना में थोड़ा बनेगा। लेकिन आज इस नेताओं ने धोखा दिया है, हमारे रामलला को पर्दे में रखा है। हम चाहते हैं कि राम मंदिर किसी भी तरीके से कैसे भी बन जाए, चाहे समझौता से बन जाए या कोर्ट से बन जाए, लेकिन बन जाए।
लेकिन राजनीतिक पार्टियां इसको लेकर के हमेशा से राजनीति करती रही हैं, मुद्दे को लेकर के कभी भी बड़े स्तर पर चर्चा वैसा इस बार नहीं हो रही।
नहीं, वो ये चर्चा करते करते उसको ये चर्चा का विषय उनके पास नहीं रह गया। वो सोचते कि इसमें कोई तत्व नहीं है। जब तत्व था उसमें उनको मालूम पड़ता तब उस, उसका चर्चा करते थे, तब उसमें लाते थे उसमें घोषणा पत्र में। अब तो कोई मतलब ही नहीं है। तो हमारे कहने का अभिप्राय है कि भगवान सबको सद्बुद्धि दे और जिससे हनुमान सद्बुद्धि दे जिससे राम मंदिर बन जाए।
प्रधानमंत्री जी यहाँ से 25 किलोमीटर दूर आए, लेकिन रामलला के दर्शन करने के लिए नहीं आए। आप इस लोग इसको क्या किस हिसाब से देखते हो?
वो तो कोई समस्या हो रहा होगा उनके मन में, वो तो प्रधानमंत्री ही इसका जवाब दे सकते, हम नहीं दे सकते।
Congress के जो प्रत्याशी हैं उन्होंने कहा मंदिर मुद्दा ही नहीं है, मुद्दा सिर्फ जो वर्तमान सरकार है उसको हटाना है, कोई मंदिर का मुद्दा ही इशू नहीं है।
हम आपसे बता दें, एक आदमी के करने से न ram mandir बनेगा और न गिरेगा। हमारे कहने मतलब एक आदमी क्या कहता क्या नहीं कहता है, और पूरे देश में तमाम प्रत्याशी हैं, तमाम एमपी होंगे, तमाम एमपी होंगे, वो सब लोग के निर्णय लेंगे, एक आदमी क्या करेगा।
शुक्रिया आज तक से बातचीत करने के लिए। तो ये थे हनुमानगढ़ी के महंत gyan das, जिन्होंने अभी वोटिंग किया है और वोटिंग करने के बाद अलग अलग मुद्दों पर चर्चा आज तक के साथ की है। फैजाबाद से कैमरामैन देवेंद्र शर्मा के साथ जितेंद्र सिंह।